गुड मॉर्निंग बच्चो आईए आज हम क्लास 4 का हिंदी ग्रामर का पार्ट 2 हिंदी बर्ण माला में क्रैस कोर्स वीडियो बनार क्रैस कोर्स वीडियो क्या है बच्चो जो आपका पार्ट 2 का जो भी इंपोर्टेंट बात है या मुखे बात है वो इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगी जो आपके लिए बहुत ही इंपोर्टेंट है और आपको इनको याद रखना है ताकि आपको आगे चलके कोई इस पार्ट को दोहराने में कोई परिशानी न हो तो आएए आगे बरती हूँ पार्ट दो की मुख्ज बाती क्या है पहला है बर्ण बर्ण क्या है बर्ण भासा की सबसे छोटी द्वन है जिनके और टुक्रे नहीं किये जा सकते बर्ण क्या है? बर्ण भासा की सबसी छोटी दो नहीं है जिसके और टूपे नहीं किये जा सकते आगे बढ़ती हूँ बर्ण के बेद, बर्ण के दो बेद होते हैं स्वर्ण बर्ण और व्यंजन बर्ण हिंदी में 11 स्वर्ण और 33 व्यंजन है और बर्ण माला क्या है? बर्णों के वेवस्ति समूर को हम बर्ण माला कहते हैं आईए आगे बढ़ती हूँ सयुक्त ब्यांजन सयुक्त ब्यांजन क्या है? जो बर्ण, दो दो बर्णों के मेल से बने हैं उन्हें सयुक्त ब्यांजन कहते हैं जैसे जो बढ़नों के मेल से ही बनते हैं उसे हम सयुक्त ब्यंजन कहते हैं जैसे छ आपको बनाना है को और स से बना है और ग्या है आपको यह जार यह से बना है तो हिंदी भासा में कितने सयुक्त ब्यंजन है चार है जैसे छ र ग्या और फ्रवजु है आपका सयुक्त ब्यंजन है इसके आगे है सयुक्त तक्षर सयुक्त तक्षर क्या है बच्चो आधे ब्यंजनों का मेल जब पूरे ब्यंजन के साथ होता है तो उन्हें हम सयुक्त तक के साथ होता है तो उनके मेल को सयुक्त अप्छा कहते हैं जैसे पत्ता मक्खी आदी इसमें आप देखिए पत्ता आपको कैसे बना है आधा तो और फूरा मिला के पत्ता बना है और मक्खी में भी आप आधा को और खो देख रहे हैं तो आपको मक्खी बना है तो बच्चों य पार्ट दो का आपका इतना इंपॉर्टेंट ये बाते हैं जिनको आप याद रखेंगे आगे मैं इस पार्ट से जुड़ी प्रशनुत्तर और कुछ अनव बाते भी आपको बताऊंगी जो आपके लिए important है जिसको आपको यार करना है जो आगे चलके आपको आपके काम में आए तो चलिए मैं आपको आगे इस पार्ट सुझे हूँ बच्चो अभी आपने पाट दो को सुना और समझा उनकी में बातों को आईए मैं उस प्रस्न उतर आपको बताते हैं जो आपके लिए important है पहला प्रस्न है स्वर और वेंजन में क्या अंतर होता है उतर होगा जिन बढ़नों को बोलने में किसी अन बढ़न की सहायता नहीं लेनी पड़ती है वे स्वर कहलाते हैं इनकी संख्या गा रहा है जिन बढ़नों को बोलने में स्वर की सहायता लेनी पड़ती है वे वेंजन कहलाते हैं इनकी संख्या 33 आईए बच्चों मैं इसको पर और दो रहाती हैं स्वर और वेंजन में क्या अंतर होता है जिन बढ़नों को बोलने में किसी अन्य वर्ण की सहायता नहीं लेनी पड़ती है वे स्वर कहलाते हैं इनकी संख्या 11 आईए और जिन बढ़नों को बोलने में स्वर की सहायता लेनी पड़ती है वे वेंजन कहलाते हैं इनकी संख्या 33 दूसरा प्रस्ण है सईक तक्षर किसे कहते हैं ज़ग दो या दो से अधीक व्यंजन आपस में जूडते हैं तब जूड़े हैं व्यंजनों को सईक तक्षर कहते हैं जैसे बज्चा कच्चा ज़ग दो या दो से अधीक व्यंजन आपस में जूड़ते हैं तब जूड़े हुए बंजनों को सईक तक्षर कहते हैं जैसे बज्चा कच्चा आगे बढ़ती हूँ प्रस्ण है परतेक समूँ में सईक तक्षर वाले सब्दों पर गोले लगाई है है भगत, भगत, भरत और भारत पर सईक तक्षर आपको पता ही है कि क्या होगा व्योग होगा भगत दूसरा है गठर, गठरी, गठन और गमन आपका सईक तक्षर वाला सब्द होगा गठर तीसरा है क्रिपा, क्रिश्न, क्रिपन और क्रिशी आपका सरीतक्षर वाला सब्द होगा क्रिश्न एक बार और सुन लीजिए पहला है भरत, भगत, भक्त, भारत और भारत आपका होगा सरीतक्षर भक्त दूसरा में है गठर, गठरी, गठन और कमन आपका होगा सयुटक्षवाय सब्द गठा तीसरा है क्रिपा, क्रिष्ण, क्रिपन और क्रिष्ण सयुटक्षवाय सब्द होगे क्रिष्ण आगे हैं आपको उचीत मात्रा लगाकर सब्द बनाईए आपको मात्रा में सब्द लगाकर बनाना है अब देखिए बच्चों लहंगा लिखा हुआ है तो ऐसे बनेगा हाओ के उपर चंदरबिंदू लगेगी और बनेगा लहंगा कयल है का में आपको ओकी मात्रे लगाएंगे और बन जाएगा फोयल अब यह है परब यह है आपका परब परब इसमें पम में उपकी मात्रे लगाएंगे बन जाएगा पूरब यह है आपका कबत्तर पम में उपकी मात्रे लगाएंगे बन जाएगा कबुत्तर बड़ और सुन जिए लहंगा बनेगा हाओ के उपर चंदरबिंदू लगाकर लहंगा कोयल बनेगा करकी उपर ओ की मात्रा लगाकर कुरब बनेगा उ की मात्रा लगाकर और कबुत्तर भी बनेगा आपको उ की मात्रा लगाकर आगे चलती हूँ सही उत्तर चुनी आपको जो सही है उस पे आपको सही का टिक लगाना है इस सब्द में री की मात्रा लगी किस सब्द होगे देखिए स्रीमान और स्रिंगार है तो सिंगार में आपको री की मात्रा लगी दूसरा है आधाना और मौस्रे बने सभी तक्षर वाले सब्द होंगे सब्द क्या होंगे जनम और निम्न दिया होगा आपका होगा ये जो होगा आपका जनम होगा आपका ये एक बार और इसको सुनने चीए सही उत्तर चुनना इसमें इस सब्द में री की मात्रा लगी है तो इसमें स्रीमान और सिंगार है तो सिंगार में आपको री की मात्रा लगी है दूशरा है आधा न और मो से बने सब्द पक्षर वाले सब्द आपको बताना है तो ये होगा आपका आधाना है नव और मो है तो बन जाएगा आपका जन्म तो बच्चों आज आपने पाठ दो से जूड़ी सारी बातों को जाना और इंपोर्टेंट प्रस्मुत्रों को जाना तो मैं आशा करते हूँ कि इसे आप याद करेंगे आज के लिए इतना ही धन्यवाद